तो थंबनेल देख करके आपको पहले ही आइडिया हो गया होगा कि कैसे पहचाने कि हमारा स्टॉक अप जाएगा या फिर डाउन। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है दोस्तों आज की। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बता दूंगा किसी भी स्टॉक के बारे में, आप किस तरीके से अंदाज़ा लगा सकते हो कि हमारा जो स्टॉक है जिसमें हमने पैसे लगाए हैं वो ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। चलिए दोस्तों इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखो दोस्तों, जब भी कोई कंपनी है वो हमें अगर मान के चलो वो हमें पाँच परसेंट का रिटर्न दे रही है पर ईयर के हिसाब से, तो उसमें हमें दोस्तों क्या होगा, अगर हम दस हज़ार रुपये को लगाते हैं, दस हज़ार रुपये लगाने के बाद में हम सोचेंगे यार हमें जो है हमारा पाँच परसेंट का रिटर्न मिल रहा है अगर मैं दस हज़ार रुपये लगा देता हूँ। दोस्तों कंपनी ने तो बोला कि आपको पाँच परसेंट का रिटर्न यहाँ पे रिटर्न देगी। अब दोस्तों देखते हो वहाँ जा करके आपका जो पाँच परसेंट का रिटर्न था ना वो भी गया, आपका जो पैसा था वो भी आधा हो गया। अब दोस्तों ऐसा हुआ क्यों? देखो इसके पीछे ना सिंपल सा रीजन ये होता है कि आपने जब उस स्टॉक को खरीदा होगा उससे पहले आपने उसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट को यहाँ पे नहीं पढ़ी होगी। तो सबसे नंबर वन यहाँ पे दोस्तों रीजन आ जाता है, आप किसी भी स्टेट को नहीं पढ़ते, किसी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को यहाँ पे नहीं पढ़ते। अब मान के चलो दोस्तों क्या होता है, आप किसी कंपनी में तब इन्वेस्ट करते हो जब वो कंपनी बिल्कुल अपने ऊपर जाने वाली होगी। उस केस में दोस्तों आपका यहाँ पे लक साथ दे देता है। आप सोचते हो यार वाह ये कंपनी तो बहुत अच्छी है, मेरे को उसमें बहुत ज़्यादा पैसे लगा देने चाहिए थे जिससे कि मैं दोस्तों यहाँ पे करोड़पति बन जाता। अब दोस्तों देखो, करोड़पति बनना एक अलग टर्म हो गई, अपने पैसे को ऐड करके अपना पैसा और ज़्यादा निकाल लेना वो एक अलग टर्म हो गई। मेरे हिसाब से दोस्तों एक रियल इन्वेस्टर वो होता है जो कि अपने एक रुपये को एक लाख रुपए में बदल दे और एक लाख रुपए को एक करोड़ रुपए में बदल दे, उसी को मैं दोस्तों रियल इन्वेस्टर मानता हूँ भाई। अब दोस्तों हर एक कंपनी क्या करती है, अपनी ना एक जो फाइनल स्टेट होती है उनकी, वो या तो हर एक छः महीने में हो सकती है या फिर हर एक तीन महीने में हो सकती है या फिर एक पूरे साल की हो सकती है। उसको आप जा कर के डीप में जा कर के पढ़िए, अगर आपको पढ़ना नहीं आता तो इस वाली वीडियो को देखिए, यहाँ पे डिस्क्राइब किया हुआ है अच्छे तरीके से कैसे आप अपने लिए बेस्ट पिकअप कंपनीज ढूंढ सकते हो। तो दोस्तों नंबर वन यहाँ पे रीजन है कि आप जाइए किसी भी कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट यहाँ पे आराम से पढ़िए। सेकंड दोस्तों होता है लोगों की यहाँ पे सलाह ले लेना। अब दोस्तों देखो क्या होता है, जब आप कोई भी स्टॉक को खरीदते हो तो उससे खरीदने से पहले ना आप ना, ना तो आप गूगल पर जाते, ना आप यूट्यूब पर जाते, ना आप किसी ऐसी आर्टिकल को पढ़ते जो कि उस स्टॉक के बारे में आपको बेस्ट इन्फॉर्मेशन दे, ना आप aktvbro को देखते। आपने क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया हुआ है तो आपके पास में वीडियो आएगी कहाँ से, इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वो क्या करते हैं दोस्तों, आपको ऐसी उल्टी सीधी सलाह दे देते हैं कि भैया ये वाला स्टॉक खरीद लो, ये स्टॉक ऊपर जा रहा है तो ये स्टॉक मेरे ख्याल से ऊपर ही जाएगा, मेरे ख्याल से ऊपर ही जाएगा का मतलब आप समझते हैं दोस्तों कि वो उसका ओपिनियन है सिर्फ और सिर्फ। अब दोस्तों इस वाले बंदे ने क्या किया, सारे बंदे को सिर्फ ये बोला कि भाई इस स्टॉक को खरीद ले, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा। आप मान के चलो दोस्तों खरीद भी लेते हो, कंपनी की बैड परफॉर्मेंस यहाँ पे शो हो जाती है एकदम से और आपका जो स्टॉक लेवल है वो नीचे गिर जाता है।
नीचे गिरने के बाद में आप यार यार इसने मेरे स्टॉक जो है डाउन चलवा दी, इसने मेरे पैसे बर्बाद करवा दिए, कंपनी तो ऊपर जाने की बजाय नीचे चली गई, मेरा पैसा यहाँ पर बर्बाद हो गया। इस सिचुएशन में दोस्तों आप फंस जाते हो कि आपका जो पैसा है वो डाउन चला जाता है और आप यहाँ पे कंगाल हो जाते हो। तो सेकंड रीजन हो गया हमारा क्या, लोगों की जो सलाह है उनको लेना बंद कर दो, ठीक है, और अपना खुद का दिमाग लगाओ यहाँ पे। जब आप खुद का दिमाग ही नहीं लगाओ किसी स्टॉक में तो कैसे आपको पता चलेगा STOCK MARKET है क्या क्या नहीं है। अगर दोस्तों आपको किसी दूसरे चैनल की वीडियो समझ में नहीं आती तो आप इस वाली वीडियो को देखिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। aktvbro आपकी फील्ड में हमेशा होना चाहिए, मैं तो यही सोच, सोचता हूँ। तीसरी यहाँ पे बात आ जाती है हमारे टाइमिंग। जी हाँ दोस्तों, टाइमिंग बहुत ही ज़्यादा डिपेंड करती है किसी भी स्टॉक को ऊपर ले जाने में। अब देखो दोस्तों, टाइमिंग ना हमारी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टाइमिंग हमारी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर आपको दोस्तों टाइमिंग वाला कंसेप्ट समझ में नहीं आता ना तो ये वाली वीडियो जाकर के देखिए। भाई ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई हुई है, आपने चैनल सब्सक्राइब ही नहीं किया तो कहाँ से देखोगे आप वीडियो को। खैर कोई बात नहीं, टाइमिंग वाला कॉन्सेप्ट मैं आपको दोबारा से समझा देता हूँ। देखो दोस्तों क्या होता है, मान के चलो ये जो कंपनी है ए, कंपनी है बी, इस कंपनी का स्टॉक है वो दोस्तों ऐसे ऐसे जा रहा है, ऐसे ऐसे जा रहा है, ठीक है। अचानक से देखते हैं आप नीचे नीचे चला गया। इस कंपनी का जो स्टॉक है दोस्तों पहले तो डाउन लेवल पे जा रहा था, अचानक से देखते हो दोस्तों बढ़ गया। दोनों टाइमिंग सेम ही है ना, 2017 से 2022 तक, 2017 से 2022 तक, ठीक है। इसमें क्या हुआ दोस्तों कि ऑल टाइम पीक पे पहुँचने के बाद में ऐसी डिप पे गई कि कंपनी का सारा इन्वेस्टर का जितना भी पैसा था वो बिल्कुल इनके ग्राफ से भी नीचे चला गया। और दोस्तों ऐसा इस कंपनी ने क्या किया कि पहले तो ये यहाँ से यहाँ तक मतलब मान के चलो 2019 तक ये डाउन लेवल पर ही रहा हमारा, पर अचानक से दोस्तों इतना ज़्यादा पीक पर पहुंचा कि इन्वेस्टर का पैसा ऑल टाइम हाई हो गया। इस कंपनी ने क्या किया और इस कंपनी ने क्या किया मैं आपको बताता हूँ। आपने इस कंपनी की स्ट्रैटेजी पढ़ी होगी, फॉलो आपने इसको किया होगा, आप जान गए हाई होगा। पर दोस्तों मैं आपको यहाँ पे टाइमिंग के बारे में बता रहा था। देखो मान के चलो आपने यहाँ पे अपना पैसा लगाया, थोड़े दिन के लिए तो ऊपर ऊपर गया, ठीक है, एक साल तक इसमें टाइम लगा, मान के चलो 2017 से 2018 तक आपने अपना पैसा लगाया और एक साल तक तो आपको दोस्तों बेस्ट बेनिफिट दिया। उसके बाद में क्या हुआ, नीचे चला गया। 2022 में आपका सारा का सारा पैसा क्या गया, कंगाल। अब दोस्तों यहाँ पे आपने पैसा लगाए रखा, लगाए रखा, लगाए रखा, लगाए रखा। देखा जाए तो दोस्तों अगर आप 2019 में भी यहाँ पे पैसा लगाते ना अपना तो, तो भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका पैसा सिर्फ उतना होता जो कि दोस्तों 2017 में था। उसके बाद में आपने दोस्तों जैसे ही कंपनी ऊपर उठना स्टार्ट की, 2000, अ, मान के चलो दोस्तों 2021 में यहाँ पे कंपनी उठना स्टार्ट हुई, तब जाकर के दोस्तों आपको जो पैसा है वो डबल हो यहाँ पे होना स्टार्ट हुआ। तो टाइमिंग के बारे में अगर दोस्तों मैं आपसे बात करूं तो आपको अपना पैसा उस टाइम पे लगाना चाहिए जब कंपनी हमारा ऊपर उठना स्टार्ट हो जाए, ना कि दोस्तों नीचे जाना। अगर दोस्तों आप ये समझ के पैसा लगाओगे कि मेरी कंपनी नीचे जा रही है और मैं इसमें और पैसा लगा देता हूँ, तो मान के चलो आपने यहाँ पे पैसा लगा दिया और यहाँ से लगाने के बाद में ही यहाँ पे डाउन चला गया, तो आपका यहाँ पे घाटा हो गया ना। आप सोच रहे थे कुछ और कि ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, चला गया नीचे। तो उस टाइम पर पैसा लगाओ जब कंपनी दोस्तों अपने जो ग्राफ है उसको ऊपर ऊपर शो करे, ठीक है। वहाँ पर दोस्तों अगर आप पैसा लगाते हो तो वो टाइमिंग आपके लिए बेस्ट साबित होती है मेरे हिसाब से। और दोस्तों चौथा यहाँ पे फैक्टर आ जाता है aktvbro को सब्सक्राइब करना। अगर आप दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखते हो तो मैं आपको दोस्तों इन्वेस्टिंग के बारे में ऐसी ऐसी टेक्निक्स बताऊंगा कि आप खुद ही यहाँ पे पता लगा लोगे कि ये जो स्टॉक है जो कि आकाश भाई ने बताया वो ऊपर ही जाएगा या फिर नीचे जाएगा। सो दोस्तों बस यही थी हमारी कुछ स्ट्रेटजीज जिनका कि आप यूज़ करके अपने लिए ये पता लगा सकते हो कि क्या हमारा स्टॉक ऊपर जाएगा या फिर हमारा स्टॉक नीचे जाने वाला है, ठीक है। राइट टाइम कौन सा है, यहाँ पे जाइए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबा देना है। वैसे अब तो व्हाइट कलर का हो चुका है तो व्हाइट कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिएगा। और दोस्तों कैसी लगी वीडियो आप कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा नॉलेज लेनी है किसी भी इंडिविजुअल स्टॉक के बारे में, कंपनी के बारे में, अबाउट दोस्तों फाइनेंस के बारे में, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।